हे गाइस आज के वीडियो में मैं शेयर करूंगी school and college going girl के लिए morning routine और साथ ही साथ में कुछ ऐसा सिंपल से टिप्स जो फॉलो करके बहुत ज़्यादा अट्रैक्टिव लग सकते हो। टीनेजर के लिए ध्यान रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है तो बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हूँ। चलो वीडियो शुरू करते हैं। Hey guys welcome back to my channel. सबसे पहले मॉर्निंग में आपको उठना है school एंड कॉलेज जाने से पहले दो से ढाई घंटा पहले, ताकि पूरा दिन आपका प्रोडक्टिव और हेल्दी लाइफस्टाइल आप फॉलो कर सको। जो जो चीज़ मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगी उसको फॉलो करने के लिए मॉर्निंग में उठना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, ताकि school जाने से पहले आप सारे चीज़ कर पाओ। तो चलो फटाफट बेड से नीचे उतरते हैं। तो पाँच बजे ही मैं उठ गई हूँ और बाहर का नज़ारा कुछ ऐसा है। अजान तो सुन पा रहे हो आप लोग एंड मैं खिड़की खोलते ही मेरा सामने फ्लैट दिखता है, इसलिए मैं ज़्यादा खोलती भी नहीं हूँ क्योंकि व्यू कुछ दिखता ही नहीं है। तो चलो किचन में जाते हैं। मॉर्निंग में खाली पेट में ड्रिंक पीना एक बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अगर कुछ भी ना हो तो आप खाली वार्म वाटर भी पी सकते हो, पर मैं हनी के साथ पी रही हूँ। आप चाहो तो नींबू भी इसमें डाल सकते हो, पर नींबू का टेस्ट सुबह सुबह मुझे एकदम अच्छा नहीं लगता है, इसलिए मैं वार्म वाटर के साथ हनी मिक्स करके पीती हूँ। खाली पेट ब्रश करने से पहले इस ड्रिंक को मैं रोज़ लेती हूँ और इससे मुझे बहुत ज़्यादा फ़ायदा हुआ है। आप लोग भी ले सकते हो, आप लोगों को रिजल्ट खुद दिखेगा। डिटॉक्स करेगा आपका बॉडी को, पूरा क्लीन कर देगा, जितना भी गंदगी है वो फ्लश कर देगा। साथ ही साथ आपका स्किन को बहुत अच्छे से हाइड्रेट करेगा, मॉइस्चराइजर करेगा, एक्ने के साथ फाइट करेगा, इंटरनली आपको ग्लो देगा। सो, आप मॉर्निंग में आराम से सुकून से पी सकते हो। साथ ही साथ में अगर आप चाहो तो थोड़ा बहुत मोबाइल भी यूज़ कर सकते हो। नेक्स्ट टिप है बेड क्लीन। यस गाइज, अपना खुद का बेड खुद को ही क्लीन करना चाहिए, ना कि दूसरे काम पे लग जाना या फिर मम्मी के भरोसे छोड़ देना। आप खुद को प्रोडक्टिव रखने के लिए पहले उठने के बाद ये सारे चीज़ ज़रूर करना, क्योंकि क्लीन रहेगा तो आप बहुत ज़्यादा प्रोडक्टिव रहते हो, आपका मूड भी बहुत ज़्यादा अच्छा रहता है, एक अच्छा वाइब रहता है, ऑर्गेनाइज रहता है, तो आपको भी बहुत ज़्यादा एनर्जेटिक फील होता है। सो ये काम को खुद से ज़रूर करना आप। नेक्स्ट टिप्स, आपको रोज़ सुबह खाली पेट में जब आप ब्रेकफास्ट से पहले आपको ड्राई फ्रूट खाना है। आप भिगो को भी खा सकते हो, पर अभी सर्दी चल रही है तो आप नॉर्मल भी खा सकते हो। नेक्स्ट टिप, हेल्दी हैबिट्स। आपको रोज़ 10 से 15 मिनट सुबह निकालना है, मेडिटेशन करना है या फिर हल्का सा वर्कआउट करना है या फिर योगा करना है, जो कंफर्टेबल लगे। अभी से खुद के अंदर ये सारे आदत दिलाओगे, करोगे तो आगे जाके बहुत ज़्यादा बेनिफिट मिलेगा। पीसीओडी, पीसीओएस नहीं होगा, आपका पीरियड क्लियर होगा, आपको पेट में दर्द नहीं होगा, स्किन में एक्ने नहीं होगा, बॉडी का ब्लड सर्कुलेशन सही से होगा, तो आपका स्किन नेचुरली ग्लो करेगा, आपको कुछ और चीज़ की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। पूरा दिन बहुत ज़्यादा एनर्जेटिक और प्रोडक्टिव रहोगे।
आफ्टर वर्कआउट अब जाएंगे फ्रेश होने के लिए। तो ओरल हाइजीन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है ओवरऑल पर्सनालिटी में। आप बहुत अच्छे से रेडी होके school और कॉलेज गए हो, किसी से बात कर रहे हो, मुझसे बदबू आ रहा है, बहुत ज़्यादा मजाक भी उड़ता है और बहुत ज़्यादा एम्बैरेसिंग भी लगता है। तो अपने माउथ को बहुत अच्छे से क्लीन करना बहुत ज़रूरी है। आप टूथपेस्ट तो करोगे यूज़ और आप टंग क्लीनर भी यूज़ करोगे, उसके बाद भी अगर आपका मुंह से स्मेल आता है तो इलायची को बैग में कैरी करना और अपना मुंह पे रखना ताकि आपका मुंह से बहुत अच्छे से फ्रेशनेस आए और माउथ भी अच्छे से क्लीन रहे, हाइजीन रहे। तो इसको ज़रूर फॉलो करना। बाद हम लोग नेचुरल तरीके से अपने स्किन को क्लीन करेंगे। उसके लिए मैं यूज़ कर रही हूँ रॉ मिल्क, आप बॉइल्ड मिल्क भी ले सकते हो। मिल्क का बहुत ज़्यादा बेनिफिट होता है हमारे स्किन के लिए, एक्सफोलिएशन करता है, सनबर्न को रिमूव करता है, नेचुरल क्लींजर तो है, स्किन को इवन करता है और एक बहुत अच्छे से स्किन आपको देता है जो बहुत ज़्यादा स्मूथ होता है और बहुत ज़्यादा ग्लोइंग और ब्राइट होता है। तो सुबह सुबह ही आप अपने स्किन को जब रॉ मिल्क के साथ क्लीन करते हो तो वैसे ही आप 50% अपना skincare कर ही लेते हो। सो बेस्ट क्लींजर है टीनेज के लिए, वो है रॉ मिल्क या फिर नॉर्मल बॉइल्ड मिल्क भी। तो फेस वॉश को यूज़ मत करना, बेस्ट क्लींजर है तो इसको ज़रूर यूज़ करो। उसके बाद पाँच मिनट रखने के बाद वार्म वाटर से अपने फेस को क्लीन कर लेना। उसके बाद अच्छे से क्लीन टॉवल से अपने फेस को अच्छे से डैब डैब करके पोंछना, कभी ज़ोर से मत पोंछना, हमेशा डैब डैब करके ही पोंछना। और उसके बाद अब देखो स्किन कितना ज़्यादा क्लीन हो गया, बहुत अच्छे से फ्रेश दिख रहा है, ग्लोइंग दिख रहा है और बहुत अच्छे से हाइड्रेट भी हो गया है। School जाने से पहले हमेशा अपने नेल्स को चेक कर लेना, अगर कटिंग नहीं है तो कट कर लो, ग्रूमिंग अच्छे से कर लो ताकि ओवरऑल पर्सनालिटी अच्छा लगता ही है। टीचर भी कुछ नहीं बोलती है और नेल्स के अंदर गंदगी रहता है तो वो भी बहुत ज़्यादा गंदा लगता है। और लंच के टाइम पे हमारे साथ कोई हमारे लंच शेयर भी नहीं करता है और पीठ पीछे बातें तो होती रहती है। ये छोटा छोटा चीज़ आपका ओवरऑल पर्सनैलिटी पे बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट पड़ता है, तो हमेशा अपने आप को ग्रूम रखो, नेल्स को क्लीन भी। नेक्स्ट टिप है आयरन, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो यूनिफॉर्म को आप मॉर्निंग में आयरन कर लो या फिर आप नाइट में भी आयरन करके रख सकते हो। यूनिफॉर्म को हमेशा आयरन करने के बाद ही आप वेयर करना, बहुत ज़्यादा क्लीन लुक आता है, बहुत ज़्यादा स्मार्ट लगता है, बहुत अच्छा भी लगता है। आयरन करते वक्त हाथ को मत जलाना, हमेशा ध्यान से आयरन करना। नेक्स्ट टिप है नहाने के बाद और यूनिफॉर्म पहनने से पहले आप बॉडी ऑयल या फिर आप बॉडी लोशन जो भी आप लगाओगे वो आप पहले लगा लो ताकि अच्छे से बॉडी में मसाज कर सको, अच्छे से एब्जॉर्ब हो जाए और आपकी यूनिफॉर्म में कोई भी दाग ना लगे। हमेशा अपना कान को क्लीन करके school या फिर कॉलेज जाना, क्योंकि बहुत ज़्यादा गंदा लगता है कि कानों के साइड में अगर मैला रहता है।
तो हमेशा सरसों का तेल अच्छे से लगा के पूरा साइड में, उसके बाद कोई भी सॉफ्ट सा कॉटन का कपड़ा लेके उसको अच्छे से क्लीन करना है ताकि आपका कान बहुत ज़्यादा क्लीन रहे, आपका हाइजीन भी मेंटेन रहे। अब करेंगे हमारे skincare. मैं रोज़ वाटर लगा रही हूँ, ये डाबर का है, बहुत ज़्यादा अच्छा है, हाइड्रेट करता है पूरा स्किन को। उसके बाद मैं पॉन्ड्स का मॉइस्चराइज़र लगा रही हूँ, पॉन्ड्स का मॉइस्चराइज़र तो बेस्ट है, बहुत ही ज़्यादा अच्छा है, बहुत ज़्यादा रिजनेबल भी। उसके बाद मैं सनस्क्रीन यूज़ करूँगी। सनस्क्रीन हमेशा फिफ्टी यूज़ करना ताकि अच्छे से आपको प्रोटेक्ट कर सके, आपको सनटैन ना हो, पिगमेंटेशन ना हो और आपका स्किन भी अच्छा रहे। अच्छे से अपना फेस पे, अपने नेक पे अच्छे से सनस्क्रीन लगा लिया। उसके बाद वैसलीन जिंदाबाद हमेशा के लिए। तो लिप के लिए हो गया परफेक्ट स्किन के टीनेजर के लिए। अब मैं अपना यूनिफॉर्म पहन लूँगी। School के लिए हेयर स्टाइल या फिर हेयर केयर करने का ज़्यादा टाइम नहीं मिलता है, तो बहुत ज़्यादा अगर हेयर ड्राई हो रहा है तो आप एक सीरम यूज़ कर सकते हो जिससे आपका ड्राइनेस थोड़ा कम हो जाए, मैनेजेबल हो जाए। और बहुत ज़्यादा बेबी हेयर अगर दिख रहा है तो आप एलोवेरा जेल लगा के उसको सेट कर सकते हो। मेरा school में हेयर स्टाइल था दो चोटी, येस गाइज। और आज नई वीडियो शूट करते करते मेरा ना यादें ताज़ा हो गई और दो चोटी भी नहीं, सिर्फ उसके साथ साथ रिबन भी बांधना होता था। मैं कितनी ज़्यादा आज खुश हूँ क्योंकि ये रिबन ना मेरे से बनता नहीं था और मम्मी हमेशा फूल बना के देती थी और इतना अच्छा लगता था रिबन बनने से। एंड आज वही सारी चीज़ कर रही हूँ तो कितना ज़्यादा अच्छा लग रहा है। School लाइफ बेस्ट लाइफ होता है। सो गर्ल्स बहुत ज़्यादा अच्छे से इंजॉय करो school लाइफ। और मैं रेडी हो गई school के लिए। School जाने से पहले घर के जो बड़े होते हैं उससे दुआ ले लेना, उससे आशीर्वाद ले लेना, बात कर लेना अच्छे से। आपके मम्मी पापा अगर दूर है, जैसे कि आप हॉस्टल में पढ़ते हो या फिर बोर्डिंग में, तो फ़ोन पे ज़रूर अपने मम्मी पापा से बात कर लेना। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है वो है ब्रेकफास्ट, एक हेल्दी ब्रेकफास्ट जो बहुत इजीली हो जाए, क्विक हो जाए, बट हेल्दी भी रहे। तो मेरा फेवरेट है वो है म्यूसली और मिल्क। म्यूसली में बहुत ज़्यादा हाई प्रोटीन एनर्जेटिक रहता है क्योंकि इसमें बहुत ज़्यादा ड्राई फ्रूट रहता है, सीड्स रहता है जो स्किन और हेयर के लिए अच्छा है, ओवरऑल बॉडी के लिए अच्छा है। और मिल्क तो अच्छा है ही, बहुत ज़्यादा कैल्शियम रहता है, एनर्जेटिक आपका पूरा दिन बहुत रहेगा और बहुत ज़्यादा हेल्दी ब्रेकफास्ट का एक ऑप्शन है, टाइम ही नहीं लगता है।
आप कोई सा भी मिल्क ले सकते हो, जैसे आप वार्म वाला मिल्क भी ले सकते हो, आप नॉर्मल टेम्परेचर में जो मिल्क रहता है वो भी आप ले सकते हो, पर फ्रिज का एकदम से ठंडा मिल्क मत लेना क्योंकि उससे ठंडा लग जाएगा आपको। म्यूसली डालना है, that's it. आपको अगर ज़्यादा मीठा पसंद है थोड़ा सा हनी भी ऐड कर सकते हो। बहुत ही हेल्दी है, टेस्टी है और बहुत अच्छे से आपको लॉन्ग टाइम तक आपका पेट भरा रहता है। और साथ ही साथ में अगर आपको कुछ बनाना है तो आप चीला का ऑप्शन है, चीला भी बना सकते हो।
आप ब्रेड एग भी ले सकते हो। पर मॉर्निंग के टाइम पे मम्मी लोग बहुत ज़्यादा बिजी रहते हैं साथ ही साथ में, क्योंकि पूरा घर का काम उन लोगों को भी करना होता है। तो कोशिश करो आप इतना अपने लिए डिपेंड हो जाओ खुद के लिए कि अपना जो खुद का काम है school और कॉलेज जाने से पहले खुद ही किया करो। इनफैक्ट आपको ब्रेकफास्ट ये सारे चीज़ के लिए भी मम्मी के ऊपर डिपेंड नहीं होना है, खुद से ही हर एक चीज़ करना है। और हेल्दी चीज़ अभी से खाओगे तो आपका फ्यूचर में और ज़्यादा अच्छा रहेगा, क्योंकि वो आपका स्किन में दिखेगा। तो अभी से ये सारे चीज़ छोटे छोटे चीज़ को किया करो। का बैग को अच्छे से रेडी कर लेना है, पीरियड के हिसाब से बुक्स सारे चीज़ ले लेना है, टिफिन बॉक्स हाइड्रेशन के लिए भर भर के पानी पीना है, उसके लिए वाटर बॉटल, वॉलेट, ये सारी चीज़ को देख लेना है। और एक छोटा सा किट बैग मैंने इमरजेंसी के लिए रेडी किया है, उसमें क्या क्या है उसका वीडियो मेरा ऑलरेडी चैनल पे है, वो तो देख लेना आप लोग। और कॉटन का हैंकी कभी मत भूलना, इसको ज़रूर कैरी कर लेना। उसके साथ साथ मैं आप लोगों को सजेस्ट करूंगी कि आप लोग कभी भी अम्ब्रेला को मत भूलना। सनटैन नहीं होगा, बारिश से भी बचाएगा, धूप से भी बचाएगा, तो बहुत काम का चीज़ है, तो ज़रूर इसको बैग में कैरी कर लेना। और आप लोगों को मैं सजेस्ट करूंगी सन स्टिक में एक पैसा इन्वेस्ट कर लो ताकि रीअप्लीकेशन कर सको। School कॉलेज में पॉसिबल नहीं होता है कि क्रीम को अप्लाई कर सको, सनस्क्रीन को। एंड वैसलीन ले लेना ताकि आपका लिप थोड़ा ड्राई हो जाए, चैप लगे तो आप अप्लाई कर सको। और वाटर बॉटल को भी मत भूलना क्योंकि हाइड्रेशन का भी ज़रूरत होता है, तो हमें बहुत सारा पानी भी पीना चाहिए। School बैग रेडी हो गया, अब मैं भी हो गई हूँ school जाने के लिए रेडी। आज मैं बहुत ज़्यादा खुश हूँ, पूरा वीडियो शूट करने के बाद मुझे ये फील हो गया कि मैं फिर से अपना school लाइफ कहीं ना कहीं जी लिया। सो thank you guys मुझे कमेंट करने के लिए। किसी ने मुझे रिक्वेस्ट किया था इसलिए मैंने वीडियो बनाया। I hope आप लोगों को वीडियो अच्छा लगा होगा। एंड वीडियो अगर अच्छा लगा है तो वीडियो को शेयर कर देना, लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। फिर मैं आप लोगों को मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप लोगों को बहुत सारा प्यार, खुश रहिए, अच्छे से रहिए और मज़े कीजिए। बाय।